जय माता दी मित्रों। 14 अप्रैल को suryadev मेष राशि यानी अपनी उच्च राशि में पधार रहे हैं। सात राशियों पे इसका अच्छा बुरा असर होगा। जय माता दी, मेरा नाम डॉक्टर पंडित प्रकाश जोशी और स्वागत है मेरे यूट्यूब फेसबुक चैनल एस्ट्रो आज के अंदर। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं suryadev, बड़ा खास मौका आ रहा है, यानी कि 14 अप्रैल को suryadev मीन राशि से निकलकर और और मेष राशि में चले जाएंगे, यानी कि अपनी उच्च राशि में बैठेंगे, लेकिन उनके साथ में बुध और राहु की युति भी बनेगी। तो क्या ये बुध और राहु की युति आपके काम खराब करने वाली है, बिगाड़ने वाली है? सूर्य और राहु जब एक साथ होते हैं तो सूर्य ग्रहण दोष बनता है। तो शास्त्र क्या कहता है, खासकर नाड़ी ज्योतिष क्या कहता है, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए, सूर्य बुध और राहु की जब भी युति मिल बनती है किसी भी कुंडली में किसी भी जगह पे, और सूर्य जब उच्च राशि के होते हैं तो श्रेष्ठ फल मिलता है। यानी वो श्रेष्ठ फल क्या मिलेगा, बारह की बारह राशियों में अगर देखा जाए, खासकर सात राशियों का, तो उनको पिता या दादा को किसी प्रकार का धन लाभ होगा या सरकारी रुके हुए काम बन जाएंगे इन सात राशियों के। अब वो सात राशि कौन सी, इसके बारे में बात करेंगे। दूसरा काम क्या होगा, सूर्य बुध और राहु की युति से जातक को पैतृक संपत्ति का लाभ होता है, या गांव के अंदर या पुराने घर का कोई काम वो करवाता है, गांव की यात्रा ये सात राशि वाले करने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है, या गांव में जो जमीन है उसका कोई ना कोई सौदा करने वाले हैं। तो कुल मिला के वो सात राशि का है कौन सी है जिनके पैतृक काम होने वाले हैं, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहली राशि है मेष। तो मेष राशि पे इस युति का प्रभाव पड़ेगा। पहला चीज, आपको एक महीना पूरा मेष राशि के इलेक्ट्रिक आइटमों में खर्चा आपका आ सकता है, आपके टीवी पे खर्चा आ सकता है, फ्रिज में खर्चा आ सकता है, एसी कूलर में आपका खर्चा रहेगा। साथ ही साथ जातक का दूसरे शहर की यात्रा के योग भी बनते हैं सूर्य बुध और राहु की युति से। तीसरा, नौकरी में कोई शुभ सूचना, कोई बड़ा प्रोजेक्ट, करियर के अंदर शुभ सूचना इस एक महीने आपको प्राप्त होगी। रुका हुआ काम भी आपका बनेगा, नया काम, नई डील आपको मिल सकती है। तो काम के मामले में ये युति लाभकारी है, थोड़ा खर्चा बढ़ाएगी।
फिर दूसरी राशि है जिनको इसका प्रभाव पड़ेगा वो है मिथुन राशि। तो मिथुन राशि से देखा जाए ये गोचर एकादश एकादश भाव के अंदर है, तो कहीं ना कहीं भाई को बीमार करता है, भाई बहन से हेल्थ से संबंधित आपको बुरी सूचना मिल सकती है एक महीने के अंदर। लेकिन आपके लिए अगर देखा जाए तो बॉस आपके काम की तारीफ कर सकता है। करियर में कोई शुभ सूचना इस एक महीने के अंदर यानी 14 अप्रैल से 14 मई के बीच में आपको मिलेगी। साथ ही साथ घर में छोटा मोटा रिपेयरिंग का काम आप कराएंगे, एकदम से कराएंगे, एकदम से सोचेंगे और रुका हुआ उलझन बना हुआ काम आपका सॉल्व होता है। तो सूर्य बुध और राहु की युति मिथुन राशि के लिए अच्छा है, हालांकि आपके भाई बहनों के लिए अशुभ है। अब तीसरी राशि है सिंह राशि। यहाँ पर नवम भाव में गोचर कर रहे हैं suryadev, तो ऐसे में क्या होगा, संतान यदि सिंह राशि की है, बड़ी संतान है चाहे छोटी संतान है, संतान से संबंधित रुका हुआ काम आपका बन जाएगा। संतान का स्थान परिवर्तन, करियर में परिवर्तन या इंस्टीट्यूट में परिवर्तन के योग नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ आपका नदी पहाड़ों की यात्रा, हिल स्टेशन की यात्रा कराएंगे suryadev. साथ ही साथ सरकारी रुका हुआ काम आपका बन सकता है, सरकार से संबंधित कोई रुका काम है उसका डिसीजन आपका आ सकता है, कोर्ट से संबंधित कोई काम रुका है उसका डिसीजन आ सकता है। घर संबंधी आप कुछ ना कुछ छोटा मोटा काम भी कराने वाले। तो कुल मिला के देखा जाए तो अच्छा ही हो गया। हाँ, जो सिंह राशि वाले उनके नौकरी के चेंज भी बनते हैं, अगर नौकरी चेंज करना चाहते हैं तो अप्लाई कीजिएगा, तुरंत बनेंगे। अब दो तीन राशि के बारे में बात की, चौथी जो राशि है जिसपे इस गोचर का प्रभाव पड़ेगा वो है कन्या राशि। कन्या राशि से अष्टम में यह गोचर है, तो अष्टम भाव वैसे भी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता, स्वास्थ्य में ईएनटी की प्रॉब्लम, बुखार की समस्या और वीकनेस की प्रॉब्लम आपको पूरा का पूरा एक महीने रह सकती है, कभी आपको रहेगी कभी आपके परिवार के मेंबरों को रहेगी। करियर में देखा जाए तो नए काम की आपको उम्मीद है, नया प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है, नई शुभ सूचना आपको प्राप्त होगी। साथ ही साथ रुके हुए काम, रुका हुआ धन आपको तुरंत मिल जाएगा। धन के लिए अच्छा है, अच्छा एक महीने के अंदर आपको धन लाभ भी होगा, रुका हुआ काम भी बनेगा, जिस काम के लिए आप मेहनत कर रहे हैं कन्या राशि वाले वो काम भी आपका बनता हुआ नजर आएगा, क्योंकि सूर्य बुध और राहु की युति है। और देखा जाए तो हमने चार की बात की और पांचवा देखा जाए तो तुला राशि का देखा जाए तो तुला राशि में ये युति जो देखा जाए तो आपके सातवें भाव में ये गोचर है। रुका हुआ धन तुला राशि को मिल जाएगा। अगर पिता की बात करें तो पिता को धन पद या अच्छी कोई ना कोई करियर से संबंधित सूचना प्राप्त होगी। आपको तुला राशि वालों को किसी संस्थान से कोई सम्मान प्राप्त हो सकता है, कोई अवार्ड मिल सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। खूब काम खूब धन रहेगा एक महीने के अंदर। साथ ही साथ पैतृक गांव की यात्रा या पैतृक गांव संबंधी कोई काम आपका होने वाला है, भूमि संबंधी कोई ना कोई काम आप कराने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। और देखा जाए तो घर के अंदर भी छोटा मोटा रिपेयरिंग का काम होता हुआ नजर आ रहा है।
तो कुल मिला के जो ये सप्तम गोचर है तुला राशि के लिए भी बहुत ज़्यादा लाभकारी रहेगा। छठी राशि है जिसको इस गोचर का प्रभाव होगा वो है धनु। ये गोचर आपके पंचम भाव में हो रहा है, यानी देखा जाए तो थोड़ा डिप्रेशन बढ़ सकता है, क्रोध बढ़ सकता है, ईएनटी की प्रॉब्लम, बुखार की समस्या आपको और आपके फैमिली मेंबर को सता सकती है। एक महीने हेल्थ से आप परेशान या पारिवारिक रूप से आप परेशान रह सकते हैं। लेकिन करियर के लिए देखा जाए तो काम और धन के लिए ये गोचर बड़ा अच्छा है, यानी कि धन अच्छा आएगा, काम अच्छा रहेगा, लेकिन किसी से धोखा भी आपको मिल सकता है। धन के लेन देन में धनु राशि को सावधानी बरतनी है, किसी पे अधिक विश्वास नहीं करना है, ये याद रखिएगा। पैसा किसी को दे रहे हैं, कहीं लगा रहे हैं तो थोड़ा उसकी जांच पड़ताल कर लें। अब जो अंतिम गोचर है वो है आपका कुंभ राशि पे, ये सातवां गोचर है। देखा जाए ये गोचर आपके तीसरे भाव में बढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं तीसरा भाव पराक्रम का होता है, तो आपको नेम और फेम में वृद्धि कराएगा। साथ ही साथ किसी संस्था से आपको सम्मान मिल सकता, अवार्ड मिल सकता है। धार्मिक यात्रा या पूजा पाठ में आपका धन खर्च होगा। आप अपने हाथ से इस एक महीने खूब दान धर्म करने वाले हैं, खूब धार्मिक यात्रा के योग बनते हैं। अचानक ही तीर्थ यात्रा आपको किसी मंदिर की करनी पड़ेगी। साथ ही साथ इस एक महीने जब सूर्य उच्च के होंगे तो आपको कोई बड़ा काम, बड़ा प्रोजेक्ट मिल सकता है या आपके किए गए काम के लिए आपको वाहवाही मिलेगी और भूमि से संबंधित छोटा मोटा काम आपका हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो करियर के लिए ये गोचर काफ़ी अच्छा रहेगा कुंभ राशि के लिए। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही। और डिटेल में मित्रों अगर आपको जानना है तो seven two one zero one two four two eight nine, इसमें नाम, date of birth, time of birth, place of birth आपको डालकर अगर मेरे से वीडियो कॉल लेनी है तो वीडियो कॉल ले लीजिए, अगर टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट लेनी है तो टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट भी आप ले सकते हैं। तो इस कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।